Hello friends, my name is Abhishek और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Political Science क्लास नाइन का chapter number one, what is democracy, why democracy. अब इसमें हम लोगों को इस चैप्टर में दो चीज़ें पढ़नी है। पहले Democracy क्या है और क्यों हम Democracy को अडॉप्ट करें। तो सबसे पहले पढ़ेंगे what is democracy. Democracy क्या है, ब्रॉडर मीनिंग, जो आपको सिंपल सी एक डेफिनेशन पता है, democracy is a form of government where representative elected by the people, वो, वो तो सिंपल डेफिनेशन है। उसको, उसको थोड़ा ब्रॉडर करके उसके सारे डायमेंशंस को पढ़ेंगे इसमें हम लोग what is democracy में, कि Democracy है क्या, क्या दुनिया में जहाँ जहाँ चुनाव होते हैं वो Democracy है, जहाँ जहाँ जो है कि लोग रिप्रेजेंटेटिव अपने इलेक्ट करते हैं वो Democracy है, या कुछ उसमें भी जो है कि प्रॉब्लम है। तो what is democracy. और दूसरा इस चैप्टर में दूसरा पार्ट है इस चैप्टर का, वो है Why Democracy. Democracy क्यों, why not dictatorship, not monarchy, not autocracy, not theocracy, ये सब क्यों नहीं? Democracy ही सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दुनिया में क्यों है? सबसे ज़्यादा जो दुनिया की कंट्रीज है वो डेमोक्रेटिक ही क्यों है? Democracy के बाद कोई और जो है कि सिस्टम क्यों नहीं आ पाया? यही सबसे बेस्ट क्यों है? तो Why Democracy. तो what is democracy, why democracy में हम दो पार्ट इस चैप्टर में पढ़ेंगे, what is democracy and why democracy. तो सबसे पहले Democracy की सिंपल डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। वो क्या है? Democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. तो जैसा अब्राहम लिंकन ने क्या बोला Democracy के बारे में, of the people, for the people, by the people, मतलब उसमें सिर्फ लोग ही लोग हैं। और बात भी सही है कि लोगों से ही अगर कोई गवर्नमेंट फॉर्म हुई, उन्हीं लोगों में से लोग निकल करके आए और उन्हीं लोगों के लिए जो जनता है, जो समाज है, उसके लिए काम करें, तो उससे अच्छी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दुनिया में कोई नहीं हो सकती। हम ही हमारे में से ही निकल के गवर्नमेंट फॉर्म किए, हम ही ने जो है कि उनको इलेक्ट किया और उन्होंने फिर हमारे लिए ही काम किया, तो यही है Democracy. तो democracy is a form of government in which the ruler are elected by the people. तो ये हो गया Democracy की सिंपल डेफिनेशन हो गई। तो अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है कि ये तो आपको क्लियरली डिफाइन हो जाता है कि कौन सी कंट्री डेमोक्रेटिक है और कौन सी नहीं डेमोक्रेटिक है। तो आपने क्लियरली नॉन डेमोक्रेटिक और डेमोक्रेटिक कंट्री में डेफिनेशन अलग-अलग ब-, स-, समझ ली कि जहाँ पे लोगों द्वारा चुनी हुई सरकार नहीं होती है वो नॉन डेमोक्रेटिक, और जहाँ के रिप्रेजेंटेटिव जो भेजे जाते हैं वो लोग चुन के भेजते हैं वो डेमोक्रेटिक। तो जैसे ऑटोक्रेसी नॉन डेमोक्रेटिक हो गई, मोनार्की नॉन डेमोक्रेटिक हो गई अगर वो कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है तो।
और डिक्टेटरशिप जो है कि नॉन डेमोक्रेटिक हो गया, मिलिट्री रूल नॉन डेमोक्रेटिक हो गया, क्योंकि इन लोगों को लोग जो है कि वो इलेक्ट नहीं करते हैं। तो ये तो क्लियर डेफिनेशन है between democracy and non democracy. But क्या इतनी सी डेफिनेशन Democracy को पूरा डिफाइन कर देती है? अब इसको हम लोग समझेंगे। तो next point, this definition allows us to separate democracy from form of government that are clearly non democratic. इस डेफिनेशन से हमें नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज के बारे में पता चल जाता है दुनिया की, और ये पता चल जाता है कि डेमोक्रेटिक जहाँ इलेक्शन हो रहा है, रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट हो रहे हैं, जहाँ लोग चुनाव कर रहे हैं, वो डेमोक्रेटिक है। बट अभी, अभी कहानी जो है वो शुरू हुई है, खत्म नहीं हुई है Democracy की। और वो क्या है, ये जो लास्ट पॉइंट है, that is why अब हमें क्या है कि केयरफुली डिस्टिंग्विश करना है कि कौन रियल में Democracy है और कौन Democracy होना प्रिटेंड करता है। That is why we need to carefully distinguish between a government that is a democracy and one that pretends to be one. मतलब ये जो डेफिनेशन है Democracy की, ये कंप्लीटली Democracy को डिफाइन नहीं कर रहे। हो सकता है दुनिया के बहुत सारे देशों में ये डेफिनेशन जो है वो, अ, अप्लाई हो जाए, बट आप जब उसके और डायमेंशंस को ओपन करके देखोगे तो आपको पता चलेगा अरे ये तो सिर्फ जो है कि, अ, यहाँ पे इलेक्टेड बाय द पीपल होने के बावजूद भी ये डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं लग रहा है। तो उसी को हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, फीचर्स ऑफ Democracy. ये तो इस चैप्टर का डेफिनेशन हो गया, सॉरी introduction हो गया कि इसमें क्या पढ़ेंगे, व्हाट इज Democracy, Democracy है क्या और Democracy को क्यों अडॉप्ट करें हम। दूसरा ये सिंपल डेफिनेशन Democracy की हो गई, जिससे आप जो है कि दुनिया में नॉन डेमोक्रेटिक और डेमोक्रेटिक कंट्री को क्लियरली सेपरेट कर सकते हो। और लास्ट में कि वो डेमोक्रेटिक कंट्री जो एक्चुअल में इस डेफिनेशन को, अ, फॉलो कर रही है बट वो नॉन डेमोक्रेटिक है, उसको हम लोग जब इसका ब्रॉडर डायमेंशन देखेंगे और ओपन करके इनके डायमेंशंस को देखेंगे तो वहां पता चलेगा कि कौन Democracy होने का सिर्फ नाटक कर रही है या प्रिटेंड कर रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फीचर्स ऑफ Democracy के साथ। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Take care, good bye.